Hello friends, welcome to Academylance. तो बच्चों क्या है कि हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर्स में द supreme court चैप्टर को देख रहे थे, उसके कुछ पॉइंट्स को देखा था हमने, कंपोजिशन क्या होता है, क्वालिफिकेशन क्या होती है, ये सारे पॉइंट्स को हमने कवर किया था। तो आज का जो लेक्चर है हमारा वो यही है कि supreme court के बेसिकली जो जजेस होते हैं, जो सीजेआई होता है, उसका अपॉइंटमेंट किस तरीके से होता है, ये हम लोग चेकआउट करेंगे। ठीक है, वन बाय वन करके सारे पॉइंट्स को। तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों। ठीक, तो देखिए पहले क्या हमारा अपॉइंटमेंट, यानी कि बेसिकली supreme court है, अब उसमें बहुत सारे जजेस होते हैं, सीजेआई होते हैं, तो बहुत सारे मेंबर्स होते हैं। अब उनको क्या है कि उनकी अपॉइंटमेंट कैसे करी जाती है भाई। क्वालिफिकेशन तो हमने देख ली थी कि ये क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, सिटीजन होना चाहिए, है ना, और फिर उसके बाद एडवोकेट होना चाहिए टेन ईयर्स तक हाई कोर्ट्स वगैरह में। तो ये सारे पॉइंट्स को हमने देखा था प्रीवियस लेक्चर में। तो आज हम वही देखेंगे कि वो तो भाई क्वालिफिकेशन तो देख ली, आप अपॉइंट कैसे होंगे, वो पोस्ट कैसे मिलेगी, मैंने ठीक है, मतलब जो भी मेंबर्स होंगे उनको कैसे वो पोस्ट मिलेगी, कैसे जज बनेंगे, तो ये चीज़ें हम देखेंगे। ठीक, तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। पहला क्या है कि हम देखेंगे कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो हमारे होते हैं, ठीक है, तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को कौन अपॉइंट करता है, पहला पॉइंट हमारा ये आता है यहाँ पर। तो बच्चों आप लोगों को कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं क्रिएट करना है। जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है उसको हमारे प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं। कौन अपॉइंट करता है? हमारे प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं। ठीक है बच्चों, और जनरली क्या होता है कि supreme court में बहुत सारे जजेस होते हैं, तो उसमें क्या होता है, जो सीनियर मोस्ट जज होता है उसको ही क्या है कि जनरली प्रेसिडेंट उसी पर्सन को ही क्या है कि सीजेआई अपॉइंट कर देते हैं। किसको अपॉइंट करते हैं? जो सीनियर मोस्ट जज होता है। सीनियर जज मतलब बाय एज वगैरह कर सकते हैं, एक्सपीरियंस होल्डर्स। तो बेसिकली क्या होता है, वो एक्सपीरियंस होल्डर होता है, एज के अकॉर्डिंग भी बहुत सीनियर होते हैं, ठीक है, बाकी जजेस के कंपैरिजन में। तो वो जो पर्सन होते हैं तो उनको क्या कर दिया जाता है, सीजेआई बना दिया जाता है। अपॉइंटमेंट कौन करता है? हमारे प्रेसिडेंट उनको अपॉइंट कर देते हैं, ठीक है, एज अ सीजेआई उस मतलब जज को, जो भी supreme court का जज है उसको, ठीक है, जो सीनियर मोस्ट जज होता है। ये चीज़ कंप्लीट हो गई, आपको क्लियर हो गया होगा ये पॉइंट। ठीक, अब हमारे पास नेक्स्ट पॉइंट क्या आता है बच्चों कि अदर जजेस। अब हमने सीजेआई को देख लिया कि प्रेसिडेंट उनको अपॉइंट कर दिया, ठीक है। अब अदर जजेस जो होते हैं supreme court में बहुत सारे जजेस भी हैं भाई, तो अब उन जजेस को कौन अपॉइंट करता है, कैसे अपॉइंट होते हैं? तो पहली चीज़ आपको याद रखनी है कि जो भी अदर जजेस होते हैं, सीजेआई जो दिया हुआ है यहाँ पे, सीजेआई को हटाने के बाद जो भी अदर जजेस होते हैं supreme court में, बच्चों देख रहे हो हम लोग supreme court पढ़ रहे हैं तो supreme court की ही बात है, तो supreme court में जो भी अदर जजेस होंगे, मतलब कितने भी जितने भी जजेस हैं उन सबको हमने नंबर एक्सप्लेन आपको करा था कंपोजिशन में कि थर्टी थ्री के अराउंड होनी चाहिए जजेस, उससे ज़्यादा जजेस नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो अब उन जजेस को कौन अपॉइंट करता है? तो हमारे प्रेसिडेंट करते हैं। लेकिन ये चीज़ आपको याद रखनी है कि अपॉइंटमेंट कौन करेगा जजेस को, प्रेसिडेंट हमारे करते हैं, ठीक है बच्चों, ये देख रहे हो आप लोग, ये प्रेसिडेंट, ठीक, प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं। लेकिन क्या यहाँ पर कंसल्टेशन करते हैं, वो पूछते हैं, सलाह मशवरा करते हैं, किससे करते हैं? तो सीजेआई से। किससे करते हैं हमारे? सीजीआई से करते हैं, ठीक। और उसके साथ जो हाई कोर्ट के जो जस्टिस होते हैं, ठीक है, यानी कि हाई कोर्ट के जो जजेस होते हैं, ठीक है, उनसे कंसल्ट करके क्या करते हैं कि अपॉइंट करते हैं। ये चीज़ क्लियर हो गई आप लोगों को, अब हो गई होगी, ठीक है। अदर जजेस का आप लोगों को समझ में आया कि उनको कैसे अपॉइंट किया जाता है, मतलब सीजीआई से कंसल्ट करते हैं हमारे, और हाई कोर्ट के जजेस से कंसल्टेशन करते हैं, ठीक है, supreme court के जजेस से कंसल्टेशन करते हैं। सपोज कि मतलब बहुत सारे जजेस है, सपोज थर्टी जजेस है, अब थ्री की वैकेंसी खाली है तो क्या करेंगे भाई कि वो जो भी supreme court में भी जजेस हैं उनसे भी थोड़ा सा पूछताछ कर लेंगे भाई कि इन तीन की जगह पे किसको बैठा दिया जाए, किसको अपॉइंट कर दिया जाए, ऐसे प्रेसिडेंट पूछेंगे, है ना। तो इस तरीके से सीजीआई से कंसल्ट करते हैं, हाई कोर्ट के जस्टिस से कंसल्ट, यानी हाई कोर्ट के जो सीनियर जजेस होते हैं उनसे कंसल्ट किया जाता है, और supreme court के जजेस से भी कंसल्ट किया जाता है supreme court में जज को अपॉइंट करने के लिए। ये चीज़ क्लियर हो गई। कोई भी डाउट्स हो तो आप लोग पूछ सकते हैं comment सेक्शन में, ठीक है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, एब्सेंस ऑफ सीजीआई। आप, आप लोगों को पता है सीजीआई जब एब्सेंस हो जाए, कैसे एब्सेंस होंगे भाई, ऑफिस में कैसे वैकेंसी क्रिएट होती है? अरे बीमार हो गए, कोई भी सिचुएशन हो गई या उनका टर्म एक्सपायरी हो गया, तब तक कोई मतलब पर्सन मतलब, अ, कहते नहीं एलिजिबल नहीं है होल्ड करने के लिए ऑफिस कुछ दिनों के लिए या कुछ घंटों के लिए। तो क्या होता है कि बेसिकली जब एब्सेंस हो जाते हैं, मतलब वो अपने ऑफिस को होल्ड करके नहीं रख पा रहे, खाली है उनकी जगह, सीजीआई की पोस्ट खाली है उस समय, तब क्या करेंगे supreme court का जो जज होते हैं, ठीक है, उनमें से ही किसी को क्या है कि president as a acting chief justice appoint कर देते हैं। कैसे अपॉइंट करते हैं? As a acting chief justice, ठीक है। कौन अपॉइंट करता है? हमारे प्रेसिडेंट। यानी कि क्या है कि वो सीजीआई के जैसे ही काम करेंगे, ठीक है। एक्टिंग मतलब एक्टिंग वैसे ही, अरे एक्टिंग तो जानते हो यार, मूवी वगैरह देखते लोग एक्टिंग करते हैं किसी भी पर्सन का कि उसका रोल प्ले करते हैं, तो वही, वही चीज़ होती है यहाँ पर भी कि सीजीआई का रोल प्ले करेगा एक supreme court का जज, और उसको अपॉइंट कौन करता है, तो प्रेसिडेंट हमारे अपॉइंट करते हैं। किस सिचुएशन में अपॉइंट करते हैं? तो बेसिकली जब सीजीआई एब्सेंट होते हैं, जब वो प्रेजेंट नहीं होते हैं, ठीक। ये चीज़ क्लियर हो गई होगी आई होप सो। अब एक बार ब्लॉक डायग्राम को भी देख लो, तो जिससे कि क्या है कि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। देखिए बच्चों, यहाँ पे क्या है कि प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट क्या करते हैं हमारे सीजीआई को वो अपॉइंट कर देते हैं। सीजीआई कौन होता है? बेसिकली जो सीनियर मोस्ट जज होता है जनरली उसी को ही, उस पर्सन को ही as a chief justice of India बना देते हैं, ठीक है। चीफ जस्टिस भी आप बोल सकते हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, ठीक। फिर उसके बाद क्या होता है, चीफ जस्टिस से कंसल्ट करके क्या करते हैं, बाकी जो जजेस होते हैं supreme court के उनको अपॉइंट किया जाता है। हाई कोर्ट के जजेस से भी कंसल्ट करते हैं, और अपॉइंट कौन करता है, अल्टीमेटली प्रेसिडेंट ही अपॉइंट कर रहे हैं, ठीक। तो ऐसे बहुत सारा लंबी चेन बनती चली जाती है, ठीक है। तो मतलब बहुत सारे जजेस को अपॉइंट करते हैं, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो गई होगी आपको, ठीक। फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट क्या आता है, एडहॉक जजेस। बेसिकली एडहॉक जजेस क्या होता है आपको ये समझना पड़ेगा, ठीक है। और फिर यहाँ पे क्या लिखा, जजेस ऑफ हाई कोर्ट। तो बेसिकली क्या होता है कि supreme court में as a ad hoc judges अपॉइंट करे जाते हैं, ठीक है। एडहॉक जजेस बेसिकली क्या होते हैं, जजेस ऑफ हाई कोर्ट के जजेस होते हैं, ठीक है। उन्हीं को क्या करा जाता है, बेसिकली अपॉइंट करा जाता है। जब मतलब सिचुएशन क्रिएट हो गई कि भाई वैकेंसी है, इतनी जल्दी कोई जजेस अपॉइंट नहीं कर सकते हैं हम लोग, हमको अर्जेंसी है कि इमरजेंसी सिचुएशन, ये कोई मतलब पर्टिकुलर मैटर आ गया, अब उसमें एक्स्ट्रा जजेस की ज़रूरत है, तो क्या करेंगे फिर जो हमारे चीफ जस्टिस होते हैं, ठीक है, प्रेसिडेंट से कंसल्ट करेंगे, यानी कि सीजीआई, यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, वो क्या करेंगे, अपॉइंट करेंगे प्रेसिडेंट की परमिशन से, यानी कि प्रेसिडेंट से कंसल्ट कर लेंगे वो, ठीक है। उनका कंसेंट पाने के बाद फिर वो क्या करेंगे, जो जजेस ऑफ हाई कोर्ट के जजेस हैं उस उनको क्या कर देंगे, supreme court का एज अ एडहॉक जजेस अपॉइंट कर देंगे, ठीक है। यानी कि जनरली जिनका पीरियड होता है वो टू से थ्री ईयर के होता है, मतलब टेम्परेरी पीरियड के लिए अपॉइंट करते हैं कि कोई अचानक से केस आ गया, अब इसके लिए क्या है कि एक्स्ट्रा जजेस की नीड है, तो अब जब तक वैकेंसी फिलअप कराएंगे, अपॉइंटमेंट कराएंगे तो बहुत टाइम हो जाता है। तो जनरली क्या है कि जल्दी से अपॉइंट करने के लिए एडहॉक जजेस एज इंक्लूड कर दिए जाते हैं, ठीक है। ये चीज़ आप लोगों को क्लियर हो गई, कोई भी डाउट्स हो तो आप लोग पूछ लीजिए। आपके बच्चों क्या आता है कि कई बार क्या होता है, हाई कोर्ट और supreme court के क्या होते हैं, बेसिकली क्या होते हैं, जजेस रिटायर हो गए, सपोज रिटायर हो गए, अब नीड पड़ रही कि नहीं कोई एक्सपीरियंसफुल पर्सन चाहिए हमें इस केस के लिए पर्टिकुलर या किसी भी रीजंस की वजह से, तो चीफ जस्टिस क्या करेंगे, प्रेसिडेंट की परमिशन से रिटायर्ड जज से कहेंगे कि आप वापस से मतलब supreme court में ज्वाइन कर लीजिए, जब तक मतलब किसी भी टाइम कह सकते हैं वो, ठीक है, लेकिन प्रेसिडेंट की परमिशन से, ठीक है। सीजीआई, सीजीआई समझ में आ गया आपको, यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, ठीक, वो अपॉइंट कर लेंगे, ठीक है। उनसे मतलब जो रिटायर्ड जजेस होते हैं supreme court के और हाई कोर्ट के, उनसे कहेंगे कि आप supreme court के जज बन जाइए कुछ टाइम के लिए, हमें इतने टाइम के लिए ज़रूरत है आपकी, तो आप बन जाइए इतने टाइम के लिए, इस तरीके से वो बोल देंगे तो वो बन जाते हैं, ठीक। अब इसमें आपको ये याद रखना है कि जैसे कि एडॉक जजेस हो गया, तो एडॉक जजेस ऑफ हाई कोर्ट, तो बेसिकली क्या होता है, कई बार एडॉक जजेस हाई कोर्ट में अपॉइंट किए जाते हैं, ठीक। अब हाई कोर्ट में क्या है कि नीड पड़ी कि नहीं, सपोज यूपी की बात ले लें, यूपी का इलाहाबाद हाई कोर्ट है, तो अब इलाहाबाद हाई कोर्ट को लगा कि नहीं एडॉक जजेस की हमें नीड है, तब क्या करेंगे, फिर supreme court के जो चीफ जस्टिस हमारे वो उनसे पूछेंगे, उनसे भी कंसल्ट करेंगे, प्रेसिडेंट से भी कंसल्ट करेंगे और फिर उस हाई कोर्ट से भी जिस हाई कोर्ट में उनको एडॉक जजेस को अपॉइंट करना है, ठीक बच्चों, ये चीज़ क्लियर हो गई। गाइस आप लोगों के कोई भी डाउट्स हो, कुछ भी चीज़ आपको समझ में ना आई हो, जो भी अभी मैंने आपको अपॉइंटमेंट में बताया है, तो आप लोग comment सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। और फिर उसके बाद अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा और ऐसे लेक्चर्स और देखने हो तो हमारी यूट्यूब चैनल पे द Academylance पे प्लेलिस्ट बनी हुई है HCG semester 2 के नाम से, तो आप वहाँ पर जाकर प्रीवियस लेक्चर्स को देख सकते हैं। और प्लीज़ गाइज हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। Thank you for watching.